Hello friends, welcome back to my channel. चलिए आज हम बनाएंगे पकौड़े वाली कढ़ी। कढ़ी बनाने का हर किसी का अलग तरीका होता है, लेकिन आज मैं इसको बिल्कुल आसान तरीके से बनाऊंगी। चलिए सबसे पहले इसके लिए हम पकौड़े तैयार करेंगे। तो सबसे पहले बाउल में हम कटे हुए प्याज डाल देंगे। तो प्याज को मैंने इस तरह से लंबा काट के लिए और साथ ही इसमें हम कटे हुए आलू डाल देंगे। तो आलू को मैंने यहाँ पे बारीक काट के ले लिया है और साथ ही इसमें हम हरी मिर्ची डाल देंगे। दो से तीन कटी हुई हरी मिर्ची डालेंगे। इसमें अब हम आधा छोटा चम्मच जीरा डाल देंगे और थोड़ी सी इसमें हम अजवाइन डाल देंगे और इसमें अब हम नमक डाल देंगे। स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। इसमें हम स्वाद के अनुसार लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। थोड़ी सी हल्दी डालेंगे। हल्दी डालने से पकौड़ों का कलर बहुत ही बढ़िया आएगा। और थोड़ा सा इसमें हम गरम मसाला डाल देंगे। बेसन डाल देंगे इसमें अब हम। तो इसमें मैं ढाई बड़े चम्मच बेसन डाल दूँगी। तो बेसन डालने के बाद इन सबको हाथों से हम अच्छी तरह से मिला लेंगे। थोड़ा सा इस तरह से हाथों से मसलेंगे ताकि जो प्याज है वो आपस में से अलग हो जाए। तो मिला लिया इसको अब हमने। तो चलिए इसमें अब हम पानी डालेंगे। सारा पानी इसमें हम नहीं डालेंगे, थोड़ा थोड़ा करके इसमें हम पानी डालेंगे और हाथों से इस तरह से हम इसको मिला लेंगे। पकौड़े का घोल बनाते वक्त पानी इसमें बहुत ज़्यादा नहीं डलेगा, थोड़ा सा ही पानी डालकर इसका हम एक गाढ़ा घोल बनाकर तैयार करेंगे। तो ये लीजिए, इसका इस तरह से हम घोल बनाकर तैयार कर लेंगे। और तेल को हमने अच्छी तरह से गर्म कर लिए और इसमें अब हम पकौड़े फ्राई करने के लिए डाल देंगे। तो यहाँ पे हम गैस का फ्लेम हाई और मीडियम के बीच में रखेंगे। बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पे पकौड़े हम नहीं पकाएंगे, नहीं तो ये अंदर से कच्चे रह जाएंगे। तो इसलिए इसको हम हाई और मीडियम फ्लेम पे ही पकाएंगे। और चम्मच के साथ इनकी हम साइड चेंज कर देंगे और इनको अब हम तब तक पकाएंगे जब तक इनका कलर जो है वो चेंज ना हो जाए। तो ये देखिए, इनका कलर जो है वो थोड़ा थोड़ा सा चेंज भी होना शुरू हो चुके हैं। तो दो मिनट तक इनको हम इस तरह से और पकने देंगे। तो आप देख सकते हैं पकौड़ों के ऊपर बहुत ही बढ़िया कलर आ चुका है। तो पकौड़े हमारे बनकर तैयार हो चुके हैं। तो चलिए अब हम कढ़ी बनाएंगे। तो कढ़ी बनाने के लिए कढ़ाई में हम घी डाल देंगे और हल्का सा गर्म होने देंगे। और इसमें अब हम आधा चम्मच जीरा डाल देंगे और इसको हम हल्का सा भून लेंगे। तो इसमें अब हम लंबे कटे हुए प्याज डाल देंगे और साथ ही इसमें हम बारीक कटे हुए आलू डाल देंगे और साथ ही इसमें हम दो बारीक कटी हुई हरी मिर्ची डाल देंगे और मिला देंगे इसको। अब हम अगर इस तरीके से आप कढ़ी बनाएंगे तो बहुत ही आसानी से कढ़ी आपकी बनकर तैयार हो जाएगी। तो इसमें हम स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे, स्वाद के अनुसार इसमें हम लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे, बिल्कुल थोड़ा सा गरम मसाला डालेंगे और साथ ही इसमें हम हल्दी डाल देंगे। तो हल्दी इसमें मैं डेढ़ चम्मच डाल रही हूँ। हल्दी ज़्यादा डालने से कढ़ी का कलर बहुत ही बढ़िया आएगा। तो मिला देंगे अच्छी तरह से।
और मिलाने के बाद इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे और पानी डालने के बाद प्लेट के साथ कवर कर देंगे ताकि हमारा जो कढ़ी का मसाला है वो अच्छी तरह से पक जाए। तो चलिए अब हम लस्सी ले लेंगे। तो यहाँ पे मैं इसमें दो इस तरह के बड़े चम्मच बेसन डाल दूँगी और डालकर इसको हम अच्छी तरह से मिलाएंगे। अच्छी तरह से मिलाएंगे ताकि इसमें कोई भी लम्स ना बने। जब हम बेसन को लस्सी में डालते हैं थोड़े से इसमें लम्स बन जाते हैं, लेकिन इस तरह से हम जब इसको विस्कर के साथ मिलाएंगे तो सारे लम्स इसमें से निकल जाएंगे। तो अब हम यहाँ पे एक बड़ा इस तरह का बाउल ले लेंगे और हम छन्नी ले लेंगे जिसमें इसको हम अच्छी तरह से स्ट्रेन कर लेंगे ताकि इसमें अगर कोई भी लम्स हुआ तो इस तरह से ये निकल जाएगा। तो ये लीजिए, कढ़ी के लिए हमारा मसाला भी पककर तैयार हो चुका है और आलू प्याज हमारे अच्छी तरह से सॉफ्ट हो चुके हैं। तो इसमें अब हम लस्सी डाल देंगे और इसको अब हम अच्छी तरह से मिला लेंगे। और इसमें हम लस्सी डालने के बाद दो मिनट तक इसी तरह से अच्छी तरह से इसको हम मिलाते रहेंगे। और इसमें अब हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे। पानी मैंने जिस पैन में लस्सी को लिया था उसी में मैंने पानी को डाल दिया था। और इसमें हम बॉयल आने देंगे और आप देख सकते हैं बॉयल आने शुरू हो चुके हैं। तो दो तीन इसमें हम इसी तरह से बॉयल आने देंगे। तो आप देख सकते हैं बॉयल आने शुरू हो चुके हैं। तो बस यहाँ पे हम गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे और मीडियम फ्लेम पे हम कढ़ी को 25 से 30 मिनट तक आराम से पकाएंगे। कढ़ी को पकाने में हम बहुत जल्दी नहीं करेंगे, जितना हम इसको मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे और जितनी ज़्यादा देर इसको हम पकाएंगे कढ़ी खाने में उतनी ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होगी। और साथ साथ इसको हम इसी तरह से चलाते रहेंगे। तो कढ़ी को पकाते हुए मुझे यहाँ पे आधा घंटा हो चुका है। चलिए इसमें अब हम पकौड़े डाल देंगे और पकौड़े डालने के बाद कढ़ी को हम पाँच मिनट तक मीडियम फ्लेम पे और पकने देंगे। तो गर्मा गर्म हमारी पकौड़े वाली कढ़ी बनकर तैयार हो चुकी है, जो खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है और इस तरीके से इसको बनाना भी बहुत ही ज़्यादा आसान है। तो होप करती हूँ आपको मेरी video अच्छी लगेगी। अच्छी लगे video को लाइक ज़रूर कीजिए, video को शेयर करना मत भूलिए। अगर आप मेरे channel को सब्सक्राइब नहीं किया, channel को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।